दोस्तों मैंने कभी सपने में नहीं सोचा था कि निरा फाइनेंस जो एप्लीकेशन है, जो कंपनी है निरा फाइनेंस, वो एक बार में ही लोन देना बंद कर देगी। अब भैया मुझे ये तो आ, पता नहीं चल रहा है आखिर ऐसा क्यों हुआ है, लेकिन जो भी हुआ है ना बहुत बड़ा खराब रीजन हुआ है, क्योंकि भैया निरा फाइनेंस में मैं काफी पुराना रिलेशनशिप बना के रखा था और अचानक से अचानक से पता नहीं क्या हुआ कि निरा फाइनेंस ने लोन देना बंद कर दिया मुझे। अब सच्चाई क्या है मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, ठीक है। तो जैसा कि आप यहां पर देखते हैं, मैंने निरा फाइनेंस एप्लीकेशन को ओपन किया है। लिमिट भी आप देख रहे होंगे कि यहां पर वन लाख रुपीस की मेरी लिमिट है। अगर मैं बात करूं इस एप्लीकेशन से लोन लेने की, तो मैं थ्री डॉट पर क्लिक करके यहां पर मैं लोन का हिस्ट्री आपको चेक करा देता हूं। माई लोन्स पे क्लिक करके आप यहां पर देख सकते हैं कि लोन का हिस्ट्री यहां पर कितना है मेरा। आप खुद से देखो, यहाँ पर पंद्रह हजार रुपये से लेकर के चालीस हजार रुपये तक का लोन मैं ले चुका हूं इस कंपनी से। और एक बार नहीं, यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छह सात, सात बार मैंने लोन लिया है इस कंपनी से, है, लेकिन यहाँ पर कोई इश्यू कभी नहीं आया। लेकिन अभी, अभी अचानक से सडनली Nira Finance Company ने लोन देना बंद कर दिया। क्यों कर दिया मुझे खुद पता नहीं चला क्यों कर दिया। यहां पर हम गेट लोन पर क्लिक करते हैं तो यहां पर देख सकते हो आप लोग क्या लिखा है, we can not offer your reflect loan Nira loan service is currently under maintenance. ठीक है दोस्तों, यहां पर यही तो, यही तो सबसे बड़ा फंडामेंट है कि यहां पर कंपनी साफ तौर से बोल रही है कि निरा सर्विस का जो लोन का जो सिस्टम है वो मेंटेनेंस पे है। You can settle pay your EMI and usual. आप ईएमआई को पे कर सकते हो जो निरा फाइनेंस एप्लीकेशन यूज कर रहे होंगे, कोई बंदे, कई बंदे कर रहे होंगे, तो जिनका अभी लोन एक्टिवेट है वो अपनी ईएमआई को कंटिन्यू पे कर सकते हैं, लेकिन नया जो लोन है ना वो नहीं ले सकते। और यहां पर लिखा we will notify your as a soon the service is up, मतलब हम बहुत जल्दी इस सर्विस को लॉन्च करेंगे एंड आपको नोटिफिकेशन देंगे। मतलब दोस्तों यहां पर आप समझ गए, समझ पाए कुछ, कुछ समझ पाए कि इस कंपनी ने अचानक से लोन देना बंद क्यों कर दिया। निरा फाइनेंस मेंटेनेंस में है या फिर आरबीआई का धक्का लग गया, अब भैया कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर जो है ना, मैं पहले लोन अप्लाई करता था ना, अ, महीने भर पहले, तो यहाँ पर लिखा आता था कि आपका करंट ड्यू चल रहा है, करंट ड्यू चल रहा है, ड्यू रीपेमेंट करो तब जाकर के लोन मिलेगा। लेकिन जैसे मेरा ड्यू सारा रीपेमेंट किया, मैंने वहां पर क्लियर करवाया, आईआईएफएल से बात करके जो भी प्रॉब्लम्स की मेरे अकाउंट में वो सब सही कराई। लेकिन उसके बाद जब मैं यहाँ पर लोन लेने के लिए सोचा तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया। हालांकि, अ, सारे ऑप्शन यहाँ पर अनलॉक थे, मेरा बैंक स्टेटमेंट लिया गया, मेरा सब कुछ लिया गया, लेकिन जब सब कुछ सबमिट मैंने यहाँ पर कर दिया उसके बाद ये आ गया ऑप्शन कि अभी हम आपको लोन नहीं दे सकते, हमारा सिस्टम मेंटेनेंस में है।
अब मेंटेनेंस में भैया एक दिन रहता है, दो दिन रहता है, पांच दिन रहता है, दस दिन रहता है, लेकिन इसको पूरा महीना हो गया भैया मेंटेनेंस चलते चलते, ठीक है। अब आप समझ सकते हो, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि कंपनी ने लोन देना बंद कर दिया लगभग। मैं क्लियर नहीं बता रहा हूं, देखो कोई मैं यहाँ पर गारंटी नहीं बोल रहा हूं कि गारंटी के साथ बंद हो गया, ऐसा नहीं। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं डाउट हो रहा है, क्योंकि भैया कुछ टाइम पहले आपको पता होगा कि एक एप्लीकेशन चलता था जिसका नाम था ताला लोन एप्लीकेशन। बहुत पुरानी एप्लीकेशन थी, दस हजार रुपए तक का लोन देती थी, लेकिन जब उसने बंद किया था लोन देना तो कुछ इसी प्रकार का मैसेज आया था एंड उसके बाद उसने लोन देना बंद कर दिया था। और ऐसी काफी कंपनियां हैं दोस्तों जिसमें यही प्रॉब्लम आया और उसने लोन देना बंद कर दिया। बट हम यहाँ पर निरा पे कोई शक नहीं करेंगे और Nira Finance Company जब लोन देना चालू करेगी हम आपको वीडियो जरूर अपलोड करेंगे। फिलहाल दोस्तों इस टाइम निरा फाइनेंस में लोन नहीं ले पाओगे, यहाँ पर करंटली निरा कंपनी बोल रही है जिसका ईएमआई चल रहा है वो ईएमआई कंटिन्यू यूज पे करें, कोई भी इशू नहीं है, नया लोन अभी आप नहीं ले सकते। और ये प्रॉब्लम मेरे साथ हो रही है या सभी के साथ हो रही है मुझे ये भी पता नहीं है। प्लीज मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी मेरे व्यूअर्स है, निरा फाइनेंस के यूजर्स है, सभी सभी मुझे बताएं कि क्या ये जो प्रॉब्लम है ये मेरे साथ ही है या आपके साथ भी है। अगर सभी के साथ है तो ठीक है, अगर मेरे साथ ही अकेली है तो मैं इस पे आवाज उठाऊंगा एंड निरा फाइनेंस को मेल करूंगा, ठीक है। और सबके साथ है तो कोई दिक्कत नहीं, वो अपने आप सही होगा, ठीक है। तो यहां पर अचानक से निरा फाइनेंस ने लोन देना बंद किया है और लोन सर्विस जो है वो करंटली अंडर मेंटेनेंस में चली गई है, ठीक है। जब ये देना कर लोन देना चालू कर देगी हम आपको फिर से वीडियो बना देंगे। आपका क्या कहना है भैया निरा फाइनेंस के ऊपर, मुझे कमेंट में जरूर लिख के बताइएगा। हालांकि कंपनी बेस्ट थी और मुझे काफी अच्छी लगती थी, लेकिन अब मैं क्या करूं भैया, नया लोन लेने में असमर्थ हूं, तो मैं आपको लोन लेकर के तो दिखा नहीं पाऊंगा, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में आपको यूजफुल जानकारी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और हाँ दोस्तों, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आई हो तो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर लिख के बताइए, मैं हाथ जोड़कर आपसे विनती करता हूँ। यही आपको चैनल एक ऐसा देखने को मिलेगा जिसमें आपको रियल जानकारी दी जाती है। बाकी सभी चैनल आप देखते होंगे कि कहीं का कुछ दिखाते, कहीं का कुछ बताते हैं, ठीक है। मतलब अगर बात करेंगे दिल्ली का तो दिखाएंगे बंबई का, लेकिन मेरे में ऐसा नहीं है। अगर मैं दिल्ली की बात करता हूँ तो दिल्ली की दिखाऊंगा। अगर वीडियो में जो भी मैं एप्लीकेशन का थंबनेल वहां पर लगाता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, तो उसी का थंबनेल के अनुसार मैं वीडियो भी अपलोड करता हूं। यहां पर कोई भी क्लिक बेट करने की मैं कोशिश नहीं करता हूं, ठीक है। तो यहां पर आपने देख लिया कि निरा फाइनेंस ने लोन देना बंद किया है। आप क्यों किया भैया, इस पर मुझे कुछ रिसर्च करनी पड़ेगी कि ये मेंटेनेंस में है या फिर बंद ही कर दिया है, ठीक है। तो जो भी इसका रीजन मिलेगा मैं आपको अपडेट करूंगा और आपको जो भी रीजन मिले आप मुझे अपडेट करना। मिलजुल के चलेंगे तो जिंदगी संवर जाएगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।